आज हम करेंगे सेंटेंस जो ट्रैवल से रिलेटेड हो, ट्रैवल से रिलेटेड सेंटेंस, यानी कि यात्रा के दौरान जो वाक्य इस्तेमाल किए जाते हैं वो वाक्य कौन कौन से हैं यात्रा के दौरान। जी सबसे पहले है, हमने कुछ सेंटेंसेस लिए हैं। मैं रोहन को बस अड्डे पर लेने जा रहा हूँ। मैं रोहन को बस अड्डे पर लेने जा रहा हूँ। I am going to bus stand to receive Rohan. I am going to bus stand to receive Rohan. Rohan को रिसीव करने के लिए। यह आम रास्ता नहीं है। It's not thoroughfare. It's not thoroughfare. यह यात्रा बहुत लंबी है। यह यात्रा बहुत लंबी है। It is a long journey. It is a long journey. आप कहाँ ठहरे हुए हो? आप कहाँ ठहरे हुए हो? Where are you staying? Where are you staying? क्या आपने टिकट ले ली? क्या आपने टिकट ले ली? Have you brought the ticket? Have you brought the ticket? मुझे दिल्ली जाना है। I have to go to Delhi. I have to go to Delhi. मुझे दिल्ली जाना है। जल्दी कीजिए। Hurry up. जल्दी कीजिए। Hurry up. यहाँ पैदल पांच मिनट का रास्ता है। It is only five minutes walk from here. It is only five minute walk from here. यहाँ पैदल फाइव मिनट पांच मिनट का रास्ता है। ये भी कह सकते हैं यहाँ से पैदल पांच मिनट का रास्ता है। It is only five minutes walk from here. सड़क मरम्मत के लिए बंद है। सड़क मरम्मत के लिए बंद है। Road is closed for repair. Road is closed for repair. पिछले पहिए में हवा कम थी। The back wheel has less air. The back wheel had less air. थी, had आएगा, ठीक है। अगर है तो हैज और हैव का यूज करते हैं, थी में हैड का यूज करते हैं। द अगर यहाँ पे ये होता पिछले पहिए में हवा कम है, the back wheel has less air. यहाँ पे कम थी, the back wheel had less air. हम साथ साथ चलेंगे।
We will go together. We will go together. We के साथ शैल लगाते हैं, लेकिन नॉर्मली आजकल विल लगाने लग गए हैं, लेकिन शैल का ही यूज किया जाता है ज्यादातर, ये ध्यान रखना। हम समय पर पहुंच जाएंगे। We will reach in time. We will reach in time. मैंने गाड़ी किराए पर ली है। मैंने गाड़ी किराए पर ली है। I hired a car. I hired a car. आगे दिल्ली का स्टेशन है। आगे दिल्ली का स्टेशन है। The next stop is Delhi. The next stop is Delhi.
Thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.